हेलो, मैं हूं धर्मवीर सिंह देओल और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप यूएसए का B1 B2 visa apply कर सकते हैं। तो ये वीडियो स्टेप बाय स्टेप रहेगी, इसमें हमने जो इसकी एप्लीकेशन का ओवरव्यू दिया है, तो कैसे आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करके अपनी फाइल जो है वो खुद लगा सकते हैं। तो सबसे पहले हमें DS 160 form है ये फिल करना है। जो वेबसाइट का एड्रेस है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहाँ से जाके इस वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। तो यहाँ सबसे पहले आपने जो आपकी कंट्री है आपने वो सिलेक्ट करनी है और यहाँ पे जो इनकी जो यूएस एम्बेसी रहती हैं उसी हिसाब से आपके पास जो बिल्कुल नियर बाय एम्बेसी है जहाँ पर आपकी इंटरव्यू होगा वो आपने यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ इंडिया न्यू दिल्ली यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे जो गिवन कोड है वो मैं यहाँ पे फिल कर देता हूँ और यहाँ पे हम स्टार्ट एंड एप्लीकेशन पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ हमने एग्री पे क्लिक करना है और इसमें आपके पास जो मल्टीपल जो क्वेश्चन है तो यहाँ पर आपको सिक्योरिटी क्वेश्चन में से किसी एक को चूज़ करना है और उसका आंसर है वो आपने यहाँ पर लिखना है। जो आप वो आंसर दें जो आप याद रख सकें कि इनकेस आपने बाद में अपनी फ़ाइल का प्रोसेस जानना है तब ये जो आंसर है ये आपके बहुत काम आएगा। कंटिन्यू पे हमने क्लिक करना है। तो सबसे पहले हमारे पास जो बेसिक डिटेल है, यहाँ पर सर नेम मैंडेटरी है, आप बिना सर नेम के कंटिन्यू नहीं कर सकते। गिवन नेम में आपका नेम आएगा as per as your passport, full name and native alphabet को हमें डज not apply कर देना है। और इनकेस आप किसी और नाम से भी जाने जाते हैं तब आपने येस करना है, इनकेस नो करना है और उसके बाद आपने नो करना है। और में जो आपका जेंडर है और जो आपका जेंडर है उस हिसाब से आपने ये जो ऑप्शन है ये चूज़ करने हैं। मैरिटल स्टेटस में आप अपने जो आपके ऊपर एप्लीकेबल है वो उस हिसाब से यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं। मैं मैरिड हूँ तो मैं मैरिड लिख देता हूँ। उसके बाद में आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है आपने वो सिलेक्ट करनी है और उसके बाद जो आपकी प्लेस ऑफ बर्थ है वो आपने यहाँ पे लिखना है। स्टेट में आप अपनी स्टेट चूज़ कर सकते हैं और यहाँ पे इंडिया आ जाएगा। और उसके बाद में आपने एप्लीकेशन सेव करनी है, ये आपको सेव करनी होगी। ऑटोमेटिक आपकी जो एप्लीकेशन है वो सेव नहीं होती और इस वेबसाइट का सबसे बड़ा ड्रॉबैक है कि ये इसका सेशन टाइम आउट बड़ी जल्दी होता है, तो आपने ये सेव करते रहना है। कंटिन्यू एप्लीकेशन पे क्लिक करना है और यहाँ पे हमें नेक्स्ट पर्सनल 2 पे क्लिक करना है। तो यहाँ हमसे पूछा जा रहा है कि आपके पास कौन सी कंट्री की नेशनैलिटी है, तो मैं यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट करता हूँ। और इनकेस आपके पास किसी और देश की सिटीजनशिप भी है तब आप यहाँ पर येस क्लिक करें, नहीं तो नो क्लिक करें।
यहाँ पर भी आपने नो क्लिक करना है और आपने यहाँ पे अपना जो नेशनल आइडेंटिफिकेशन नंबर है वो आपने प्रोवाइड करना है। यहाँ पर आप अपने आधार कार्ड का नंबर दे सकते हैं, आप अपने पैन कार्ड का नंबर दे सकते हैं। इन केस आपके पास दोनों अवेलेबल नहीं है तो आप यहाँ पर डज not apply पे जाके भी क्लिक कर सकते हैं। तो जैसे हमारे पास यूएस का जो सोशल सिक्योरिटी नंबर होता है वो नहीं है तो मैं यहाँ पे डज not apply पे क्लिक कर देता हूँ। और जो हमारे पास टैक्स पेयर नंबर है वो भी नहीं है तब मैं यहाँ पे डज not apply पे क्लिक कर देता हूँ। नेक्स्ट हम ट्रैवल पे क्लिक करते हैं। तो अभी हमसे पूछा जा रहा है कि जो आपका पर्पस क्या है यूएस आने का, तो हम यहाँ पे क्योंकि विजिटर वीज़ा पे जा रहे हैं तो मैं यहाँ टेम्परेरी बिजनेस प्लेजर विजिटर यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और स्पेसिफाई में मैं यहाँ B1 B2 category को सिलेक्ट करता हूँ। इनकेस आपके पास स्पेसिफिक ट्रैवल प्लान्स हैं तब आप येस पे क्लिक करें और यहाँ पर पूरी की पूरी डिटेल दें कि आपने कौन सी डेट को आप यूएस में आने वाले हो, कौन सी फ़्लाइट से आप आओगे और कौन सी सिटी में आप आओगे। उसके बाद में यहाँ पर आपने डिपार्चर की डिटेल देनी है कि आप कौन सी डेट को डिपार्च करोगे और आपकी जो फ़्लाइट है वो कौन सी होगी और सिटी कौन सी होगी। इनकेस आपके पास इतनी स्पेसिफिक डिटेल नहीं है तो आप सिंपली नो पे क्लिक कर सकते हैं। अगर आप मेरी रिकमेंडेशन मानते हैं तब ये है कि आपको ये एक ट्रैवल प्लान बनाना होगा जिससे जो आपकी फ़ाइल है वो स्ट्रॉन्ग हो सके और उनको जो रीज़न है वो क्लैरिफाई हो सके कि आपने एज ए जो आपका मेन पर्पस है वो सिर्फ आपका ट्रैवल है। मैं यहाँ डेमो पर्पस के लिए इसे नो कर देता हूँ और तब हमें इंटेंडेड डेट ऑफ अराइवल देनी है। तो जैसे let's suppose कि आज हमारी 25 जनवरी है तो मैं यहाँ पे 25 मार्च यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और जो ईयर है वो मैं 2023 कर लेता हूँ। तो यहाँ हमसे पूछा जा रहा है कि आप कितने टाइम तक यूएस रहोगे। देखो जो यूएस का वीज़ा होता है वो 10 ईयर तक वैलिड रहता है। इनकेस आप यहाँ पर 10 डेज़ भी लिख दोगे तब भी ये जो है ये आपको 10 साल का वीज़ा ही मिलेगा। और यहाँ पर हमें जो हमारा एड्रेस देना है जहाँ पर हम यूएसए में जाके रह रहे हैं। इनकेस आपको किसी ने स्पॉन्सर किया है तब आप उनका एड्रेस यहाँ पर दे सकते हैं। आपने अपनी एप्लीकेशन सेव करनी है और नेक्स्ट पे कंटिन्यू कर देना है। एक चीज़ का ध्यान रखना कि इन केस आप किसी चीज़ को मिस आउट कर जाते हैं या आपका जो सेशन है वो आउट हो जाता है तब आपने जो आपका एप्लीकेशन आईडी है उसको कॉपी करके रखना है, उसको संभाल के रखना है कि सेम एप्लीकेशन आईडी से आप अपनी जो आपकी फ़ाइल होगी उसे एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम नेक्स्ट ट्रैवल कंपेनियन पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ हमसे पूछा जा रहा है कि क्या आपके साथ कोई और पर्सन भी ट्रैवल कर रहा है। इनकेस आपके साथ जा रहा है तो आप येस पे क्लिक करेंगे और उनकी डिटेल देंगे। इनकेस नहीं तो आप नो पे क्लिक करेंगे और नेक्स्ट प्रीवियस यूएस ट्रैवल पे क्लिक करेंगे।
तो यहाँ हमसे पूछा जा रहा है कि आप जो कभी पहले यूएसए में आए हैं, इनके साथ पहले ही गए हैं तो आप येस कर सकते हैं, नहीं तो नो पे क्लिक कर सकते हैं। अगर आपको पहले यूएस वीज़ा इशू किया गया है तो आप येस कर सकते हैं, अगर नहीं तो नो पे सेलेक्ट करें। अगर आपका जो यूएस वीज़ा है पहले रिफ्यूज़ हो चुका है तब आप येस पे क्लिक करें, नहीं तो नो पे क्लिक करें। यहाँ पर आपने इनके साथ ने पहले फाइल लगाई है तो कोशिश करें कि जो आपका स्टेटस था उस हिसाब से यहाँ पर जो ऑप्शन चूज़ करें। तो यहाँ पर भी जो है कि तो यहाँ पर भी हमें नो सेलेक्ट करना है और हमारा जो नेक्स्ट तो हमें नेक्स्ट एड्रेस और फ़ोन पे यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपने अपना होम एड्रेस देना है जो आपका करंटली अभी एड्रेस है। उसके बाद में ये पूछ रहा है कि जो आपका मेलिंग एड्रेस और होम एड्रेस सेम है, अगर सेम है तो आप येस पे क्लिक करें, अगर नहीं तो नो पे क्लिक करें। यहाँ पर आपका जो फ़ोन नंबर है वो आपको यहाँ पे देना होगा। तो ये 10 डिजिट का नंबर है तो वो मैं एज ए डमी नंबर यहाँ पे दे देता हूँ। इन केस आपका कोई सेकेंडरी नंबर है तो आप यहाँ पे दे सकते हैं, नहीं तो डज not apply पे क्लिक करें। अगर आपके पास कोई वर्क फ़ोन नंबर है तो आप यहाँ पे दे सकते हैं, नहीं तो डज not apply पे क्लिक करें। तो ये पूछ रहे हैं कि क्या आप पिछले 5 साल से किसी और नंबर को भी यूज़ कर रहे हैं, तो आप सिंपली नो पे क्लिक करें। तो यहाँ जो आपकी आपने ईमेल एड्रेस भरनी है ये बिल्कुल मैंडेटरी है, क्योंकि जो भी कम्युनिकेट होगा वो इसी एड्रेस से होगा। तो यहाँ पर भी हमें नो पे क्लिक करना है। तो ये सोशल मीडिया पे आपकी प्रेजेंस पूछ रहे हैं कि आप सोशल मीडिया पे एक्टिव हैं, तो अगर आप हैं तो यहाँ से आप प्लेटफॉर्म को चूज़ कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपने फेसबुक चूज़ किया तो यहाँ आपको जो उसका आपकी प्रोफाइल का लिंक है वो आपको यहाँ पे देना होगा। तो मैं जस्ट यहाँ पे इसे कॉपी कर देता हूँ और मैं यहाँ पे इसे पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ हमसे पूछा जा रहा है कि आप फेसबुक के अलावा भी किसी वेबसाइट पे एक्टिव हैं, अगर आप हैं तो येस कर सकते हैं, नहीं तो नो कर सकते हैं। एप्लीकेशन को सेव करें, कंटिन्यू एप्लीकेशन, और यहाँ पे हमें नेक्स्ट पासपोर्ट पे हमें क्लिक करना है। तो अब हमें जो हमारा पासपोर्ट है वो सेलेक्ट करना है। हमारे पास रेगुलर पासपोर्ट होता है, यहाँ पर हमें जो हमारा पासपोर्ट नंबर है वो एंटर करना है। यहाँ पे जो पासपोर्ट बुक नंबर है ये एप्लीकेबल नहीं होता, तो मैं यहाँ पे डज not apply कर देता हूँ। जो कंट्री है वो इंडिया है और जहाँ से हमारा पासपोर्ट इशू हुआ है वो सिटी हमने यहाँ पे टाइप करनी है। आप अपने पासपोर्ट पे डिटेल दे सकते हैं। यहाँ पे आपका जो पासपोर्ट जब इशू हुआ था तो वो डेट आपने यहाँ पे सेलेक्ट करनी है और यहाँ पर जब तक पासपोर्ट की एक्सपायरी है वो डेट आपने यहाँ पे सेलेक्ट करनी है। अगर आपके पास कोई पहले पासपोर्ट था और वो खो चुका है, अगर आपके पास कोई ऐसा चांस हुआ है तो आप येस पे क्लिक करें, नहीं तो नो पे क्लिक करें। और उसके बाद में हमें यूएस कॉन्टैक्ट पे मूव करना है। यहाँ पर हमें उन पर्सन की डिटेल एंटर करनी है जिन्होंने हमें इनवाइट किया है यूएसए में। तो जो उनका नेम होगा वो हमने यहाँ पे टाइप करना है। मैं एज ए डेमो पर्पज़ के लिए यहाँ पे नाम जो मैं एज ए डेमो पर्पज़ के लिए यहाँ पे नेम टाइप कर रहा हूँ। तो इनकेस उनके कोई ऑर्गेनाइजेशन है, कोई फर्म है तो आप उनका नेम दे सकते हो, नहीं तो do not apply पे क्लिक करें। उनके बाद में यहाँ पे रिलेशनशिप है कि आप क्या आपका रिलेशन है उनके साथ, इनके रिलेटिव हैं, अगर रिलेटिव हैं तो आप रिलेटिव सर्च कर सकते हैं। इनके साथ आपके स्पाउस हैं तो आप स्पाउस क्लिक करें। इनके साथ आपके फ्रेंड्स हैं तो आप यहाँ पे फ्रेंड सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे जो उनका एड्रेस है वो कंप्लीट आपने देना है। नेक्स्ट आपने फैमिली पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपने अपने फादर की डिटेल देनी है और यहाँ पे आपने मदर की डिटेल देनी है। फादर की डिटेल में उनका सरनेम आएगा। आपने यहाँ पे अपने फादर की डेट ऑफ बर्थ देनी है। इनकेस आपको नहीं पता तो आप do not know पे भी क्लिक कर सकते हैं। यहाँ से पूछा जा रहा है कि जो आपके फादर हैं वो यूएस में हैं, अगर हैं तो येस कर सकते हैं, नहीं तो नो पे क्लिक करें। यहाँ पे आपने अपनी मदर की डिटेल देनी है। यहाँ आपसे फिर पूछा जा रहा है कि जो आपके मदर यूएस में हैं, अगर हैं तो आप येस करें, नहीं तो नो करें। तो यहाँ आपसे पूछा जा रहा है कि क्या आपके इमीडिएट रिलेटिव यूएस में रहते हैं। इनकेस आपकी स्पाउस वहाँ पे रहती हैं तब आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपके बच्चे हैं वहाँ पे यूएस में तब आप ये ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। इनकेस आपके ब्रदर और सिस्टर हैं वो तब आप ये फंक्शन, इनकेस आपके ब्रदर और सिस्टर हैं तब आप ये ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर हैं तो आप येस पे क्लिक करें, इनकेस नहीं है तो आप सिंपली नो पे क्लिक करें। तो यहाँ पर भी हमें नो सेलेक्ट करना है और हमें नेक्स्ट स्पाउस पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपने जो अपनी आपकी स्पाउस है उनकी डिटेल देनी है। इन केस आप फर्स्ट ऑप्शन में अगर आप सिंगल यहाँ पे सेलेक्ट करते तब ये डिटेल आपके पास यहाँ पर विजिबल नहीं होती। और इस एप्लीकेशन को सेव करना है, कंटिन्यू एप्लीकेशन पे क्लिक करना है और नेक्स्ट वर्क एंड एजुकेशन और ट्रेनिंग पे हमें क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपने अपनी, तो इस कॉलम में आपने सबसे पहले अपना जो आपका ऑक्यूपेशन है वो सेलेक्ट करना है। उसके बाद में जो आपका एम्प्लॉयर है वो आपने यहाँ पे नेम टाइप करना है। आपने एड्रेस अपनी जहाँ पे आप काम करते हैं वो एड्रेस आपने यहाँ पे टाइप करना है और जहाँ जब आपने जॉब शुरू की थी वो यहाँ पे आपने जो डेट है वो सिलेक्ट करनी है। उसके बाद में आपने यहाँ पे मंथली जो इनकम है आपकी आपने वो सिलेक्ट करनी है। आप जो भी आपकी अकाउंट में अमाउंट आ रही है वो आप यहाँ पे लिख सकते हैं। और यहाँ पे आपने जो आपकी ड्यूटीज़ हैं वो आपने यहाँ पे डिस्क्राइब करनी है। ये डिस्क्राइब ज़रूर करें क्योंकि जो भी आपकी यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट की डिटेल होगी वो आपने यहाँ पे ऐड करनी है। इससे आपकी फ़ाइल स्ट्रॉन्ग होगी और ये क्वेश्चन आपको यूज़फुल होंगे इनकेस आपका इंटरव्यू आता है तो। नेक्स्ट आपने वर्क एंड एजुकेशन पे क्लिक करना है।
और यहाँ हमसे पूछा जा रहा है कि क्या आप इससे जो आपने हमने डिटेल दी है कि आप इससे पहले भी काम करते थे, इनके साथ आप येस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको पहले जो आपने अभी हमने डिटेल दी है उससे पहले आप जहाँ पे काम करते थे वो डिटेल यहाँ पे देनी होगी। इनकेस नहीं करते थे तो आप नो पे क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ आपसे पूछा जा रहा है कि क्या आपने कभी कोई एजुकेशनल इंस्टीट्यूट ज्वाइन किया है सेकेंडरी एजुकेशन के बाद, यानी कि कोई आपने ग्रेजुएशन या मास्टर ग्रेजुएशन की है। अगर आपने की है तो आप येस कर सकते हैं, आपको यहाँ पे अपनी डिटेल देनी होगी। इनकेस नहीं की तो आप सिंपली नो पे क्लिक कर सकते हैं। और उसके बाद में यहाँ पे वर्क एजुकेशन एडिशनल पे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है कि क्या आप किसी कबीले से संबंध रखते हैं। अगर रखते हैं, इनकेस आप किसी ट्राइब से संबंध रखते हैं तब आप यस कर सकते हैं, इनकेस नहीं तो आप नो पे क्लिक करें। और यहाँ पे जो आप लैंग्वेज बोल सकते हैं आप यहाँ पे उन्हें टाइप करें। इनकेस आप ऑप्शन आप चाहते हैं तो यहाँ पे जो दूसरी ऑप्शन है वो भी आप ऐड कर सकते हैं। ये हमसे पूछा जा रहा है कि क्या आप पिछले 5 साल में किसी कंट्री में गए हैं। इनकेस गए हैं तो आप यस कर सकते हैं, इनकेस नहीं तो नो कर सकते हैं। इनकेस आप किसी चैरिटेबल सोसाइटी, चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन से बिलोंग करते हैं तो आप यस कर सकते हैं, इनकेस नहीं तो नो कर सकते हैं। इनकेस आप न्यूक्लियर, बायोलॉजिकल या केमिकल एक्सपर्ट हैं तो आप यहाँ पे यस कर सकते हैं, इनकेस नहीं तो नो कर सकते हैं। अगर आपने मिलिट्री में काम किया है तो आप यहाँ पे यस कर सकते हैं, इनकेस नहीं तो नो कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी आपने नो पे क्लिक करना है और उसके बाद में हमें सिक्योरिटी एंड बैकग्राउंड पे क्वेश्चन पे मूव करना है। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले नो सेलेक्ट करना है, उसके बाद में भी हमें नो सेलेक्ट करना है और उसके बाद में भी हमें नो सेलेक्ट करना है। और जो हमारा सिक्योरिटी बैकग्राउंड पार्ट 2 है हमें उस पर मूव करना है। यहाँ भी हमने नो सेलेक्ट करना है, यहाँ भी नो सेलेक्ट करना है और यहाँ पे भी हमें नो सेलेक्ट करना है। ये सारे जो क्वेश्चन है यहाँ पे हमें सिंपली नो सेलेक्ट करना है और नेक्स्ट पे मूव कर जाना है। आप जो क्वेश्चन है अपने हिसाब से इनके हिसाब को लगता है तो आप येस पे कर तो सिंपली जो यहाँ पर जितने भी क्वेश्चन होते हैं बैकग्राउंड के वो सारे के सारे सिक्योरिटी पर्पज़ को लेके होते हैं। इनकेस आपकी प्रोफाइल क्लीन है तो आप सारे के सारे जो क्वेश्चन हैं उनका आंसर नो में दे सकते हैं।
यहाँ पर जो हमारा क्वेश्चन है, यहाँ से पूछा जा रहा है कि क्या आप किसी कंट्री से डिपोर्ट हुए हैं रेदर देन USA। तो इनकेस आपके केस में कोई ऐसा सिनेरियो है तब आप यहाँ पे येस क्लिक कर सकते हैं, नहीं तो नो पे क्लिक करें और यहाँ पे अपनी जो फाइल है उसे सेव करते रहें, क्योंकि ये इनका जो टाइम आउट है बहुत जल्दी होता है, जिससे आपकी प्रोफाइल जो है वो ख़राब हो सकती है और आपको दोबारा सारी की सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देनी पड़ेगी। आपने नेक्स्ट पे हम क्लिक करते हैं। यहाँ पर भी नो आएगा, उसके बाद में भी यहाँ पे नो आएगा और उसके बाद में भी नो आएगा। और सबसे लास्ट में जो अब हमारे पास ऑप्शन है, यहाँ पर जो हमारा रिव्यू है, जो अभी हमने, तो अब ये हमारी फ़ाइल का रिव्यू है कि जो भी हमने डिटेल यहाँ पे एंटर की है तो वो यहाँ पर हमें विजिबल हो रही है। इनकेस आप चाहें तो आप यहाँ पे जो अपनी डिटेल है उसे एडिट कर सकते हैं। इनकेस आपको लगता है कि आपने बिल्कुल सही इन्फॉर्मेशन दी है तो आप यहाँ पे नेक्स्ट ट्रैवल पे क्लिक कर सकते हैं। तो आपने वन बाय वन करके ये सारी की सारी जो डिटेल हैं वो आपने अच्छी तरह जांच लेनी है कि जो भी आपने डिटेल दी है वो बिल्कुल ठीक हैं। ये आपको वन बाय वन करके जो भी हमने डिटेल दी है ये सारी की सारी आपको विजिबल हो जाती हैं। जहाँ पर भी आपको लगता है कि आपने गलती की है आप इस पार्ट को जो है वो एडिट कर सकते हैं। और यहाँ पे आपने बिल्कुल लास्ट में जाके आपने साइन करना है और अपनी एप्लीकेशन को सबमिट कर देना है। उसके बाद में जो प्रोसेस होगा वो आपकी अपॉइंटमेंट होगी, जहाँ पर आपका बायोमेट्रिक्स या आपके इंटरव्यू होंगे, तब आपकी जो फाइल का फाइनल डिसीज़न है वो आपको पता लग जाएगा। तो यहाँ पर आपने आपका पासपोर्ट नंबर आपने डालना है और जो ये कोड है यहाँ पे आपने एंटर करना है और आपने सबमिट एप्लीकेशन कर देनी है। तो ये वीडियो थी जहाँ पर हमने बताया कि आप घर बैठ के कैसे USA का B1 B2 जो वीज़ा है उसे अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी इजी प्रोसेस है। तो होपफुली कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।